नमस्कार, आदाब, मैं आपका दोस्त फार्मासिस्ट अशफाक स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पर। आज की वीडियो में बात करेंगे एक ऐसी दवा के बारे में जिसे सर्दी, जुकाम, खांसी और बुखार में सबसे ज़्यादा यूज़ की जाने वाली दवा है, जिसका नाम है cheston cold. जानेंगे इसके बारे में डिटेल में कि कौन-कौन से कंडीशन में इसे यूज़ किया जाता है, कितने डोज में लेनी चाहिए, इसके क्या-क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। तो पूरी जानकारी के लिए बने रहिए हमारे साथ। सबसे पहले cheston cold के जनरल इंट्रोडक्शन के बारे में जान लेते हैं। तो यह cheston cold tablet तीन दवाओं का कॉम्बिनेशन है, जिसमें सिट्रीजिन, फिनाइलेफ्रिन और पैरासीटामोल मिक्स रहता है। अब इसके स्ट्रेंथ की बात करें तो cetirizine 5 milligram, phenylephrine hydrochloride 10 milligram और पैरासीटामोल 325 मिलीग्राम की स्ट्रेंथ में अवेलेबल होता है। सिट्रीजिन एंटीहिस्टामिनिक क्लास की दवा है जो हिस्टामिन के सिक्रीशन को रोककर एलर्जी को ख़त्म करता है। फिनाइलेफ्रिन अल्फा एगोनिस्ट होता है जो सर्दी जुकाम के दौरान नाक में हुए कंजेशन और स्टीफनेस से राहत प्रदान कराता है। और जो तीसरा कंस्टिट्यूएंट है वह है पैरासीटामोल, जो कि एन एस ए I D यानी non steroidal anti inflammatory class की दवा है, जो बॉडी पेन और फीवर को कम करता है। अब जान लेते हैं इसके यूजेस के बारे में। तो cheston cold का यूज मुख्य रूप से Common cold यानी सर्दी जुकाम में किया जाता है। जुकाम और सर्दी में नाक से पानी आना, नाक बंद हो जाना, बहुत छींके आना, watery eyes यानी आंखों से पानी आना जैसे लक्षण दिखते हैं और इसके साथ-साथ फीवर और बॉडी पेन भी हो सकते हैं। तो इन सभी सिम्टम्स को ठीक करने के लिए cheston cold tablet डॉक्टर द्वारा दी जाती है। अब जान लेते हैं इसके डोज के बारे में। तो इसकी डोज डॉक्टर या अपने फार्मासिस्ट की सलाह से ही ले। इसका यूजुअली एडल्ट डोज दिन में दो बार यानी एक गोली सुबह और एक गोली शाम को दी जाती है। दो से तीन दिन तक लेने पर सिम्टम्स ठीक हो जाते हैं। अगर फिर भी ठीक ना हो तो एंटीबायोटिक्स दवाइयों के साथ मैक्सिमम सात दिनों तक दिया जा सकता है। इस टैबलेट को आफ्टर मील यानी भोजन के बाद लेनी चाहिए। Cheston cold tablet के कुछ प्रिकॉशन यानी सावधानियां हैं जो फॉलो करनी चाहिए। इस टैबलेट के साथ एल्कोहल का सेवन न करें। प्रेगनेंसी के दौरान इस टैबलेट को अपने डॉक्टर के सलाह से ही ले। किडनी और लीवर डिजीज़ के पेशेंट को अपने डॉक्टर से डोज एडजस्ट करने के बाद ही लेनी चाहिए। अब वीडियो के लास्ट में जान लेते हैं कि इसके क्या-क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। तो इसके कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट है, जैसे नोजिया या वोमिटिंग होना, फैटिग यानी थकान जैसा महसूस हो सकता है, ड्राइनेस इन माउथ मतलब मुंह सूखा सूखा लग सकता है इत्यादि। ये सब साइड इफ़ेक्ट इस दवा के ओवरडोज और लॉन्ग टर्म यूज़ करने पर ही दिखते हैं, इसलिए आपको जितने दिनों की डायरेक्शन डॉक्टर द्वारा दी गई है उतने दिन ही इसे यूज़ करनी चाहिए। ये थी संपूर्ण जानकारी cheston cold tablet के बारे में। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें। धन्यवाद।